में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Letroz tablet रजोनिवृत्ति के बाद महिलाओं में स्तन कैंसर के इलाज में मदद करती है। इसका उपयोग अकेले या अन्य उपचारों जैसे सर्जरी या विकिरण के साथ किया जा सकता है। इसका उपयोग उन्नत स्तन कैंसर के रोगियों में भी किया जा सकता है ताकि ट्यूमर को शरीर के अन्य भागों में फैलने से रोका जा सके। Letroz tablet इनफर्टिलिटी के इलाज में भी मददगार है। इसे भोजन के साथ या बिना लिया जा सकता है, लेकिन अधिक से अधिक लाभ पाने के लिए इसे लगभग एक ही समय पर लें। खुराक और आवृत्ति इस बात पर निर्भर करती है कि आप इसे किस लिए ले रहे हैं। आपका डॉक्टर यह तय करेगा कि आपको अपने लक्षणों में सुधार करने के लिए कितनी आवश्यकता है। जब तक यह निर्धारित है, तब तक आपको यह दवा लेनी चाहिए। इस दवा के सबसे आम Side effects में गर्म चमक, थकान, पसीना बढ़ जाना और कोलेस्ट्रॉल का बढ़ा हुआ स्तर, हाइपरकोलेस्ट्रोलेमिया शामिल हैं। डॉट अगर आप इनसे परेशान हैं या स्थिति गंभीर होती जा रही है तो अपने डॉक्टर को बताएं। आपका डॉक्टर इन्हें रोकने या कम करने के तरीके सुझा सकता है। इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर को बताएं कि क्या आपको कभी लीवर या किडनी की बीमारी हुई है या ऑस्टियोपोरोसिस, हड्डियों का पतला होना या बर्बाद होना का इतिहास रहा है। आपके डॉक्टर को अन्य सभी दवाओं के बारे में भी जानना चाहिए जो आप ले रहे हैं, क्योंकि इनमें से कई इस दवा को कम प्रभावी बना सकती हैं या इसके काम करने के तरीके को बदल सकती हैं। अगर आप गर्भवती हैं या स्तनपान कराती हैं तो अपने डॉक्टर को बताएं। उपचार से पहले और दौरान विटामिन डी के स्तर या हड्डियों के घनत्व की जांच के लिए आपका डॉक्टर कुछ रक्त परीक्षण कर सकता है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए हुए वेबसाइट के लिंक पर जाकर आप इस दवा के बारे में और ज़्यादा जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। अगर आपको यह वीडियो पसंद आए हो तो कृपया इस वीडियो को लाइक करें। अगर आपका कोई सवाल या सुझाव है इस दवा के विषय में तो आप comment में बता सकते हैं। अगर आपको ऐसे ही और दवाइयों की जानकारी के वीडियोस देखना पसंद है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें। धन्यवाद।